Hello everyone, welcome to study with Salil. आइए देखते हैं आज की इस वीडियो में हम परसेंटेज कवर करेंगे। तो पांच चैप्टर हम ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं Mahabharat practice set के, और ये हमारा सिक्स चैप्टर है, इसमें है परसेंटेज। इसमें कुल थर्टी क्वेश्चन है। इस परसेंटेज को हम दो वीडियो में कन्वर्ट करेंगे। तो पहले में पंद्रह सवाल, दूसरे वीडियो में पंद्रह सवाल, क्योंकि वीडियो बड़ा हो जाएगा इसलिए दो पार्ट इसके आएंगे। तो पहला पार्ट शुरू करते हैं। तो यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन को हम कैसे करेंगे। इसमें ये कहा गया है एक सौ अस्सी का पंद्रह परसेंट कॉमा दो सौ पचास के अठारह परसेंट का कितना परसेंट है। तो इसमें देखो कंपेयर किया गया है, इसमें परसेंटेज वैल्यू कैसे निकलेगी, दो सौ पचास के अठारह परसेंट का कितना परसेंट, इससे तुलना कर रहा है। तो ये क्या होता है, देखो जब भी हम किसी भी नंबर से तुलना करते हैं तो x upon y upon hundred percent यही तो होता है, हंड्रेड परसेंट। तो यहाँ पे ये देखो बाई से तुलना कर रहा है, बाई का मतलब दो सौ पचास परसेंट से, तो दो सौ पचास और मल्टीप्लाई अठारह हो जाएगा और ऊपर आ जाएगा एक सौ अस्सी मल्टीप्लाई पंद्रह और ये हो जाएगा हंड्रेड परसेंट। यहाँ देखो पंद्रह परसेंट है तो परसेंटेज से परसेंटेज ये कैंसिल ही हो जाएगा। तो इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ से ये हो जाएगा अठारह से अठारह कैंसिल हो गया और यहाँ पे ये हो जाएगा जीरो और यहाँ पच्चीस चौको सौ हो जाएगा। तो पंद्रह चौको साठ परसेंट हमारा राइट आंसर हो गया। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी बिल्कुल सही है। देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू को हम कैसे सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर टू है, यदि एक संख्या के एक चौथाई, मान लिया मैंने कोई एक संख्या है एक्स, उसका एक चौथाई, एक चौथाई का एक बटे सात भाग छः है बराबर छः है, तो यहाँ से एक्स का मान क्या हो जाएगा, चार गुणा में सात गुणा में छः। अब उसने ये कहा है तो जो संख्या आएगी यानी कि x का जितना मान आएगा उसका 500 परसेंट का 20 परसेंट पूछ रहा है। तो 500 परसेंट का मतलब क्या होता है पाँच, और मल्टीप्लाई 20 परसेंट का मतलब होता है एक बटे पाँच। तो पाँच से पाँच ये कट गया, तो x का मान यहाँ से आ गया सात छंग बयालीस, बयालीस चौको कितना हो गया ये एक सौ अड़सठ। तो एक सौ अड़सठ हमारा राइट आंसर हो गया। देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री को हम कैसे करेंगे। इसमें ये कहा गया है क्वेश्चन नंबर थ्री में, क्वेश्चन थ्री है किसी संख्या में चौंसठ जोड़ने पर, मान लिया कोई मैंने संख्या है चौंसठ जोड़ने पर वह संख्या अपने का एक सौ सत्तावन सही एक बटे सात परसेंट बन जाती है। तो देखो एक सौ सत्तावन सही एक बटे सात परसेंट का मतलब क्या होता है ग्यारह बटे सात। इसको जब हम फ्रैक्शन में लिखेंगे तो ये ग्यारह बटे सात होगी। तो यहाँ पे ये देखो क्या होता है, ये बेस वैल्यू होती है और यहाँ पे क्या होती है ये नई संख्या, क्या है ये नई। तो यहाँ पे देखो बेस सात है, तो इसमें ये कहा गया है जोड़ने पर वह चौंसठ जोड़ने पर, यानी कि अगर हम सात में क्या जोड़ें जो ग्यारह बन जाए, तो इसमें मैंने चार जोड़ दिया तभी तो ग्यारह बनेगा। तो इसी की वैल्यू हमें कितनी दी गई है चौंसठ, जो कितने गुना है सोलह गुना, सोलह गुना है ना। तो उसने ये कहा गया है तो संख्या बताइए, तो बेस कितना माना मैंने सात, तो सात मल्टीप्लाई सोलह करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा सोलह सत्ते एक सौ बारह राइट आंसर हो गया। तो एक सौ बारह right answer option number B बिल्कुल सही हो जाएगा। देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार को हम कैसे करेंगे। क्वेश्चन चार कहा गया है एक संख्या को जब पच्चीस परसेंट घटा दिया जाता है तो वह संख्या दो सौ पच्चीस हो जाती है।
मूल संख्या में कितने परसेंट की वृद्धि की जाए तो तीन सौ पचहत्तर बन जाए, तीन सौ पचहत्तर हो जाए। तो देखो मान लो मैंने संख्या कितनी मान ली, सौ परसेंट, एन कितना है सौ परसेंट, ठीक है। अब उसमें ये कहा गया है पच्चीस परसेंट घटा दिया जाए, यानी कि सेवेंटी फाइव परसेंट हो जाएगी अगर पच्चीस परसेंट घटेगी, तब संख्या दो सौ पच्चीस हो जाती है। तो मूल संख्या में कितने की वृद्धि की जाए, तो यहाँ देखो ये हो जाएगा दो सौ पच्चीस और मल्टीप्लाई कितना हो जाएगा तीन सौ पचहत्तर। इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा पच्चीस तिया पचहत्तर और पच्चीस निम्मा, और ये हो जाएगा तीन तिया नौ, ये तीन से कटेगा तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तीन पचे पंद्रह, एक सौ पच्चीस परसेंट आया। अब इसमें ये कहा गया है कितने की वृद्धि की जानी चाहिए, तो एन का मान यहाँ सौ परसेंट है और संख्या हमें मिल गई एक सौ पच्चीस परसेंट, तो यहाँ पे कितने की वृद्धि होगी पच्चीस परसेंट की, तो पच्चीस परसेंट हमारा राइट आंसर हो गया। ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए बिल्कुल सही हो जाएगा। सॉल्व करेंगे, यदि किसी भिन्न के अंश में चालीस परसेंट बढ़ाया जाए तो एवं हर में तीस परसेंट घटाया जाए तब भिन्न छः बटे सात हो जाती है, तो मूल भिन्न क्या होगी। तो इस क्वेश्चन को करने का तरीका होता है, मान लिया मैंने एक्स क्या है अंश है और ये हर हो गया बाई, और हमें भिन्न जो भी दिया जाए उसको छः बटे सात के बराबर कर देंगे। अब देखो क्या करना है, किसी भिन्न में अगर ये कह रहा है अंश में चालीस परसेंट बढ़ाया जाए और हर में तीस परसेंट घटा दिया जाए, तो हमें क्या करना है, रिवर्स काम करना है। तो अंश में अगर चालीस परसेंट की वृद्धि कर रहा है तो हम क्या करेंगे, इसके हर में चालीस परसेंट की वृद्धि करेंगे, और अंश में हर में क्या कह रहा है तीस परसेंट घटाया जाए, तो हम क्या करेंगे, इसके अंश में हम तीस परसेंट घटाएंगे, यानी कि सेवेंटी परसेंट। तो ये सत्तर सात दूनी चौदह हो जाएगा। तो यहाँ से भिन्न पूछ रहा है तो ये हो जाएगा छः एकम छः और सात दूनी चौदह, तो इसका मतलब ये हो गया तीन बटे सात। तो भिन्न क्या हो गई, मूल भिन्न तीन बटे सात, तो तीन बटे सात हमारा राइट आंसर हो गया। देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स का सॉल्यूशन कैसे करेंगे। इसमें ये कहा गया है दो संख्या, तीसरी संख्या क्रमशः पच्चीस परसेंट बीस परसेंट कम है, तो पहली और दूसरी संख्या कितना परसेंट है। तो हम क्या करेंगे, तीनों में रिलेशन निकाल लो। तो लास्ट तीसरी संख्या मान लिया सौ है और ये हो गई सेवेंटी फाइव और ये हो गई अस्सी। देखो यहाँ पे क्या कहा गया है, पच्चीस परसेंट और बीस परसेंट कम है, तो इसमें कहा गया है पहली दूसरी से का कितना परसेंट है, तो ये हो जाएगा, इसको इसका रेशियो निकालेंगे तो ये हो जाएगा पंद्रह और रेशियो सोलह। तो यहाँ से जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा पंद्रह बटे सोलह मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा सौ परसेंट। इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा चार और ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव। जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा तीन सौ पचहत्तर बटे में चार, इसको हम लिख सकते हैं तिरानवे सही तीन बटे नौ परसेंट। तिरानवे सही तीन बटे नौ परसेंट का मतलब है तिरानवे सही तीन बटे तीन बटे चार परसेंट। कितना हो चाहती है बारह तेरह चौदह, हाँ चार, तिरानवे सही तीन बटे चार परसेंट। तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन को हम कैसे करेंगे। क्वेश्चन सेवन कह रहा है यदि मजदूरों की संख्या पचास परसेंट बढ़ाई जाए जिनके कार्य की क्षमता पहले से चालीस परसेंट कम हो, यदि समय समान है तो किए गए कार्य का परसेंटेज ज्ञात कीजिए। तो वर्क बराबर क्या होता है, मैन आदमी और एफिशिएंसी, यही तो होता है। तो इसमें ये कहा गया, देखो इसमें सक्सेसिव लग जाएगा, तो यहाँ से परसेंटेज बराबर ये हो जाएगा मैन माइनस एफिशिएंसी और ये हो जाएगा मैन एफिशिएंसी अपॉन हंड्रेड। तो इसमें पचास परसेंट की बढ़ोतरी कर रहा है, पचास माइनस ये हो जाएगा चालीस माइनस ये हो जाएगा पचास मल्टीप्लाई चालीस अपॉन हंड्रेड। तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा दस माइनस का बीस, तो यहाँ पे माइनस का दस आया, माइनस का दस परसेंट का मतलब है ये डिक्रीज कर रहा है, तो चेंज परसेंटेज ये हो जाएगा टेन परसेंट, तो टेन परसेंट हमारा राइट आंसर हो गया। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट क्या कह रहा है।
क्वेश्चन नंबर एट है, एट कह रहा है क्या, यदि चीनी की कीमत में तीस परसेंट की बढ़ोतरी की जाती है, चीनी की कीमत में तीस परसेंट की बढ़ोतरी की गई और खपत में दस परसेंट की दस परसेंट घटाई गई तो कुल खर्च बताइए। तो देखो खर्चा बराबर क्या होता है, कीमत और गुणा खपत। तो इसमें भी सक्सेसिव लगा दो तो ये हो जाएगा तीस माइनस दस माइनस तीस गुणा में दस और बटे में सौ। तो ये हो जाए, इससे कैंसिल हो गया तो यहाँ से बीस माइनस का तीन इज इक्वल टू सत्रह परसेंट। अब सत्रह परसेंट का मतलब क्या होता है, ये पॉजिटिव आया तो इसमें क्या हुई, बढ़ोतरी हुई, तो सत्रह परसेंट राइट आंसर हो गया। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर नौ को कैसे करेंगे। भूलवंश एक आयत की लंबाई बीस परसेंट घटा दी गई तथा चौड़ाई दस परसेंट बढ़ा दी गई और उसके क्षेत्रफल में परसेंटेज पूछ रहा है। तो क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, लंबाई गुणा चौड़ाई। तो इसमें भी सक्सेसिव लगा दो, ये हो जाएगा माइनस का बीस प्लस का दस प्लस का दस माइनस बीस गुणा दस बटे में सौ। तो ये जीरो से जीरो कट गया, यहाँ पे हो जाएगा माइनस का दस माइनस का दो, तो माइनस के बारह आ गया। माइनस के बारह परसेंट का मतलब क्या हो गया, बारह परसेंट की का क्या हो गया, चेंज आ गया। तो यहाँ पे ये हो गया बारह परसेंट राइट आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर दस क्या कह रहा है, इसमें यह कहा गया है एक घन की लंबाई पंद्रह परसेंट बढ़ाई जाए, चौड़ाई दस परसेंट घटाई जाए तथा ऊंचाई को दो गुना कर दिया जाए तो आयत में चेंजमेंट बताना है। तो देखो लंबाई क्या हो जाएगा, ये लंबाई एल वन, दोनों में रिलेशन निकालना है, तो एल वन ये हो जाएगा बी वन और एच वन बराबर L two B two L two और ये बी टू और एच टू। पंद्रह परसेंट का मतलब क्या होता है, तीन बटे बीस बढ़ाई जाए तो यानी कि बीस से हमने क्या कर दी, ट्वेंटी थ्री कर दी। और उसके बाद चौड़ाई में क्या कह रहा है, दस परसेंट घटाई जाए तो मल्टीप्लाई ये हो जाएगा दस और यहाँ पे क्या हो जाएगी नौ। अब एच हाइट को क्या कह रहा है, दो गुना कर दिया जाए, यानी कि एक से क्या हो गई, दो हो गई। तो इनका रेशियो निकाल लो तो ये हो जाएगा, यहाँ से दो से दो कट गया तो ये हो जाएगा सौ और तेईस निम्मा कितना होता है, दो सौ सात। तो कोई चीज़ सौ परसेंट से बढ़कर दो सौ सात परसेंट हो गई तो इसका मतलब क्या हो गया, एक सौ सात परसेंट की क्या हो गई, एक सौ सात परसेंट का चेंजमेंट आया, तो एक सौ सात परसेंट हमारा राइट आंसर। देखते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह को हम कैसे करेंगे। एक कार को चालीस परसेंट कम समय में समाप्त करने में तीस परसेंट अधिक श्रमिकों को लगाया गया। यदि नए श्रमिकों की संख्या संख्या नए श्रमिकों की कार्य क्षमता बीस परसेंट अधिक हो तो कुल कार्य परसेंटेज। देखो सेम सवाल है, इसमें क्या होता है, वर्क बराबर क्या होता है, ग्यारहवां सवाल है ये, वर्क बराबर मैन और एफिशिएंसी और टाइम, यही तो होता है। तो इसमें क्या हो जाएगा, इसका फॉर्मूला हो जाएगा एम वन ई वन और T one is equal to M two M two और ई टू और ये हो जाएगा टी टू। तो यहाँ पे देखो क्या कह रहा है, कार में बीस चालीस परसेंट कम समय, चालीस परसेंट कम का मतलब होता है, चालीस परसेंट कम का मतलब क्या हो जाएगा, चालीस बटे में सौ, चालीस बटे में सौ, तो ये हो जाएगा यहाँ से, और ये हो जाएगा चालीस परसेंट कम, तो ये हो जाएगा सिक्सटी अपॉन हंड्रेड, तो ये हो जाएगा तीन और छः और ये हो जाएगा दस। तो यहाँ से ये कितना हो जाएगा, सबसे पहले क्या कह रहा है, तीस परसेंट अधिक श्रमिकों को लगाया जाता है। तीस परसेंट अधिक श्रमिकों का मतलब हो गया मैन, तो यहाँ पे दस से कितना हो गया तेरह। उसके बाद एफिशिएंसी क्या कह रही है, बीस परसेंट अधिक, तो बीस परसेंट अधिक का मतलब ये हो जाएगा एक सौ बीस मल्टीप्लाई ये हो जाएगा दस से, ये हो जाएगा बारह। और टाइम कितना है, चालीस परसेंट कम का मतलब हो जाएगा ये दस से छः, दस से और ये हो गया छः। अब इन दोनों के बीच रिलेशन निकाल लो, तो ये हो जाएगा देखो सौ, यहाँ पे हम क्या करेंगे एक यहाँ से डेसिमल एक जीरो को कम करेंगे तो यहाँ एक अंक बाद डेसिमल आ जाएगा, तो इसका जब गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा नौ सौ छत्तीस, तो एक अंक बाद दशमलव लगा दो। अब इसमें ये हो गया, कोई पहले क्या था हंड्रेड था, उसके बाद नाइन्टी थ्री हो गई, तो इसका मतलब कितना चेंजमेंट आया, ये हो जाएगा छः दशमलव चार परसेंट। छः दशमलव चार परसेंट क्या हो गई, सौ से तिरानवे यानी कि घट गई, तो यहाँ पे छः दशमलव चार परसेंट क्या हो गया, चेंजमेंट आ गया, तो छः दशमलव चार परसेंट की कमी हो गई, तो छः दशमलव चार परसेंट हमारा राइट आंसर हो गया। देखते हैं क्वेश्चन नंबर बारह क्या कह रहा है, चीनी की कीमत में तीस परसेंट वृद्धि हो जाने के कारण एक परिवार को चालीस किलोग्राम चीनी कम खपत करता है, जिससे उसका खर्चा केवल दस परसेंट बढ़े, तब वास्तविक खपत क्या होगी। देखो हमने क्या बताया था, खर्चा बराबर कीमत गुणा खपत होता है, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, देखो खर्चा बराबर कीमत और गुणा में खपत, कीमत गुणा खपत, तो यहाँ से इसका इसमें क्या करेंगे, तेरह एक सौ तीस बटे में सौ हो जाएगा, तो यानी कि इसको हम चेंज करेंगे तो हमसे क्या पूछा गया है, खपत पूछी गई है, तो ये हो जाएगा, इसका जब भाग देंगे तो ये हो जाएगा दस बटे में तेरह, और कंजम्पशन को हम मान रहे हैं सी वन और बटे में C two is equal to ये हो जाएगा दस परसेंट बढ़े, तो यानी कि ग्यारह थी पे दस, दस से क्या हो गए ग्यारह, तो C one upon C two क्या हो जाएगा, यहाँ से C one upon C two हो जाएगा तेरह बटे में ग्यारह। अब देखो इसमें क्या कहा गया है, इसमें ये कहा गया है चालीस वृद्धि हो जाने के कारण एक पर चालीस किलोग्राम कम खपत करता है, तो यहाँ पे चालीस किलोग्राम कम खपत करता है यानी कि कितना कम कर रहा है दो, तो दो की वैल्यू हमें दी गई है चालीस, कितने गुना बीस गुना है। तो हमसे क्या पूछा गया है वास्तविक खपत, तो वास्तविक खपत सी वन यानी कि तेरह, तो तेरह दूनी छब्बीस, दो सौ साठ के जी हमारा राइट आंसर हो गया। दो सौ साठ के जी का मतलब ये ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। देखते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह को कैसे करेंगे। क्वेश्चन तेरह क्या कह रहा है, जब कर पर, जब कर का प्रतिशत चौबीस परसेंट से घटा दिया जाए तो सकल आय में छः परसेंट की वृद्धि हो जाती है, प्रारंभ में कर प्रतिशत कितना। देखो इसका डायरेक्ट एक फॉर्मूला होता है, परसेंटेज यानी कि जो चेंज आएगा प्रारंभिक परिवर्तन, तो यहाँ पे changement percentage change is equal to हो जाएगा नेट इनकम, और यहाँ पे ये हो जाता है tax, tax plus net income Net income multiply hundred percent. तो इसमें हम डायरेक्ट फॉर्मूले में रख दो, नेट इनकम कितनी है? छः, और ये आय, आय को क्या बोले? नेट इनकम, और टैक्स कितना है? कर परसेंटेज चौबीस, तो चौबीस प्लस छः, चौबीस प्लस छः और मल्टीप्लाई सौ परसेंट कर देंगे यहाँ से, तो ये हो जाएगा छः बटे में तीस और यहाँ से ये सौ परसेंट। इसका मतलब हो गया छः पंचे तीस और यहाँ से ये हो जाएगा बीस परसेंट। तो बीस परसेंट हमारा राइट आंसर हो गया, क्वेश्चन नंबर तेरह हो चुका है। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह को हम कैसे करेंगे। इसमें ये कहा गया एक पात्र में नमक एवं पानी के घोल में पंद्रह परसेंट नमक है, जब नमक को मिलाया गया तो घोल में नमक का परसेंटेज पच्चीस परसेंट हो गया। यदि मिश्रण की अंतिम मात्रा एक सौ दो लीटर हो, कितनी हो? एक सौ दो लीटर हो, तो नमक की प्रारंभिक तथा अंतिम अंतर ज्ञात कीजिए। तो हम क्या करेंगे, देखो इसमें नमक दिया गया है, घोल में पंद्रह परसेंट नमक है और इसमें भी हम क्या करेंगे, वाटर की क्वांटिटी को इज इक्वल टू करेंगे। तो वाटर कितना हो जाएगा, देखो एक घोल में पंद्रह परसेंट नमक है, इसका मतलब इस वाले कंटेनर में पचासी परसेंट वाटर होगा होगा। अब दूसरे में क्या कह रहा है, घोल में नमक का परसेंटेज पच्चीस परसेंट है, तो दूसरा कंटेनर बी है उसमें कितना है, ट्वेंटी फाइव परसेंट नमक है, तो इसका मतलब सेवेंटी फाइव परसेंट वाटर होगा। तो यहाँ से रेशियो क्या हो जाएगा, पंद्रह रेशियो कितना हो जाएगा, सत्रह। देखो इसको जब पाँच से काटेंगे तो ये हो जाएगा पंद्रह रेशियो सत्रह। तो इसमें ये कहा गया है कि अंतिम मात्रा, अंतिम मतलब सत्रह की वैल्यू हमें कितनी दी गई है, एक सौ दो। तो सत्रह सिक्का एक सौ दो, ये छः गुना है, तो इसमें ये कहा गया दोनों के बीच का अंतर, अंतर कितना है, दो का, तो दो की वैल्यू कितनी हो जाएगी, छः गुना छः करेंगे तो ये हो जाएगा बारह। तो बारह हमारा राइट आंसर हो गया, यानी कि बारह लीटर। तो बारह लीटर, बारह अंतिम मात्रा ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे किलोग्राम नहीं होगा, देखो यहाँ पे लीटर होगा, बारह लीटर हमारा राइट आंसर हो गया, ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी बिल्कुल सही हो जाएगा। देखते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह को कैसे करेंगे। एक जांच परीक्षा में 250 प्रश्न थे, जस्सी ने पहले 125 सवालों में 40% सही किए, अगले 125 सवालों में से कितने प्रतिशत वह सही हल करे कि उसे पूरी परीक्षा 60% अंक प्राप्त करे। हम क्या करेंगे, देखो दोनों, यानी कि हमने क्या किया, 125 बराबर 125 इज इक्वल टू ये 250 हो जाएगा। हमने तभी तो ये होगा, देखो अगले 125 यानी कि दो भागों में डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है तो ये 250 हो जाएगा, इसका रेशियो वन वन और ये टू हो जाएगा। इसने ये कहा है कि वह सही सवाल, वह सही सवाल करे कि उसे पूरी परीक्षा साठ परसेंट अंक, साठ परसेंट अंक प्राप्त हों, तो यानी कि उसे साठ परसेंट अंक प्राप्त हो रहे हैं। अब उसने ये कहा है कि 125 में वह 40 सही कर रहा है, तो 40 सही का मतलब है वहाँ पे देखो यहाँ पे उसे 60 परसेंट करना चाहिए, तो 60 परसेंट सही करना चाहिए, तो हमने क्या किया यहाँ पे 20 परसेंट ऐड कर दिया। देखो 60 में 40 माइनस करेंगे तो ये 20 परसेंट, तो यहाँ पे कुल परसेंटेज पूछ रहा है, इसमें ये कहा गया है सही सवाल करे तो यानी कि ये 80 परसेंट, तो 80 परसेंट हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी सही है। तो ये हमारे 15 क्वेश्चन थे, अभी हमने इस पार्ट में 15 क्वेश्चन का सॉल्यूशन किया, अगले 15 क्वेश्चन का सॉल्यूशन नेक्स्ट।